मान लेते हैं कि विजय को गृह कार्य यानी होमवर्क के लिए 45 से 75 तक के सवालों को हल करना था। अगर विजय सभी सवाल यानी प्रॉब्लम हल कर लेता है तो बताइए कि उसने कुल कितने सवाल हल किए हैं और शायद इसका उत्तर प्राप्त करने के लिए आप 75 में से 45 को घटाएँगे। और हम जानते हैं कि 75 घटा 45 बराबर 30 होता है। तो हो सकता है कि विजय ने ठीक 30 सवाल हल किए हैं, लेकिन हमें यहाँ बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। और क्यों ध्यान देना है, इसे समझाने के लिए हम सबसे पहले यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह यानी क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। इसके लिए हम कुछ छोटी संख्याओं से शुरुआत करते हैं, जिससे कि वास्तव में हम गणना को और बेहतर तरीके से सीख सकें। और मान लेते हैं कि हमें 45 से 75 की बजाय 3 से 6 तक के सवाल हल करने हैं। अगर हम इसे भी पहले वाले तरीके से हल करते हैं, जो हमने यहाँ अपनाया था, तब हम कह सकते हैं कि 6 घटा तीन बराबर तीन होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि उसने तीन सवाल हल किए हैं। चलिए इसे गिन कर देखते हैं। मान लेते हैं कि यहाँ ये एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह सवाल हैं और विजय को तीन से लेकर छह तक के सवाल हल करने हैं, जिसमें कि सवाल तीन भी शामिल है। इसलिए अब विजय सवाल तीन, चार, पाँच और छह को हल करता है। जब हम छह से तीन घटाते हैं, हम असल में उस समय सवाल चार, पाँच और छह को ही ध्यान में रखते हैं और सिर्फ़ ये देखते हैं कि हमें तीन से छह तक जाने में कितनी संख्याओं को तय करना है, जिसके कारण हम वह तीन को शामिल नहीं करते हैं। यानी कि वास्तव में वो तीन से छह तक के सवाल हल करता है तो ये सिर्फ़ छह घटा तीन के बराबर नहीं होता है। असल में ये छह घटा तीन जमा एक के बराबर होता है। यानी कि वास्तव में वो चार सवालों को हल करता है। हम इसे अलग अलग उदाहरण से समझ सकते हैं कि हम जब भी इस तरह घटाते हैं, तब हम सबसे पहले वाले सवाल की गिनती नहीं करते हैं। हम सिर्फ़ उसके बाद के सवालों को गिन लेते हैं। आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। अगर विजय 45 से 75 तक के सवाल हल करता है तो इसका उत्तर हमें सिर्फ़ घटाने से प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि इससे पहले वाले सवाल यानी 45वें सवाल की गिनती नहीं हो पाती है। इसलिए हम इसमें एक और जोड़ देते हैं। तो इस प्रश्न में विजय ने कुल 31 सवाल हल किए हैं। आइए अब हम गणना करने के कुछ और सवाल करते हैं। मान लेते हैं कि हमारे पास इस तरह की एक आकृति है तो हमें इसके सात समान टुकड़े करने के लिए कितनी बार काटना पड़ेगा? वैसे हम ये सीधे आकृति काटकर भी पता कर सकते हैं, लेकिन अगर हमें इस आकृति के सात के बजाय सत्तर टुकड़े करने होते तो उन्हें काट कर पता कर पाना मुश्किल होता, क्योंकि ये एक बड़ी संख्या है। तो अब मान लेते हैं कि हमारे पास ये आकृति है और हमें इसके दो टुकड़े करने हैं। तो बताइए, हमें इसे कितनी बार काटना पड़ेगा? ठीक है, इसे यहाँ एक बार काटा और ये दो टुकड़े। मतलब कि इसके दो टुकड़े करने के लिए हमें सिर्फ़ एक बार काटना है। अब अगर हम इसके तीन टुकड़े करना चाहते हैं तो हमें इसे कितनी बार काटना पड़ेगा? आइए देखते हैं। तो यहाँ ये एक बार, और ये दो बार, यानी कि हमें इसे दो बार काटना है और हम यहाँ एक पैटर्न बनता देख सकते हैं। अब अगर हम इसके चार टुकड़े करना चाहते हैं तो हमें इसे कितनी बार काटना पड़ेगा? आइए देखते हैं। एक, दो और तीन, यानी तीन बार काटना है और हम इस तरह से सात तक सभी संख्याओं के लिए करके देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पैटर्न को गौर से देखने पर पता चलता है कि आप आकृति के जितने टुकड़े करना चाहते हैं, आपको उस संख्या से एक कम बार आकृति को काटना पड़ेगा। इसलिए सात समान टुकड़ों के लिए हमें इसे छह बार काटना पड़ेगा, जो कि आप देख सकते हैं, क्योंकि हमें सबसे आखिरी टुकड़ा काटना ही नहीं है, ये अपने आप ही अलग हो जाता है। आइए इस तरह का एक प्रश्न और करते हैं। ईशान खंभों के बीच कपड़ा बांधना चाहता है और उसे दो खंभों के बीच की दूरी एक मीटर रखनी है। अगर कपड़े की कुल लंबाई 18 मीटर है तो बताइए कि उसे कितने खंभों की ज़रूरत होगी। हम यहाँ भी समान तरीका अपना सकते हैं। इसलिए मान लेते हैं कि ईशान को दो मीटर लंबाई का कपड़ा बांधना है तो दो मीटर लंबे कपड़े के लिए यहाँ ये पहला खंबा है, इसके बाद ये एक मीटर कपड़ा और यहाँ दूसरा खंबा, और फिर इसके बाद एक मीटर कपड़ा और अंत में यहाँ ये तीसरा खंबा है। हम इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, मान लीजिए हम इस आकृति को यहाँ से काट रहे हैं और साथ ही हमें इसके किनारे भी बनाने हैं। इसलिए ईशान को दो मीटर कपड़ा बांधने के लिए तीन खंभों की ज़रूरत है। आइए देखते हैं कि तीन मीटर कपड़ा बांधने के लिए कितने खंभों की ज़रूरत होगी। यहाँ ये पहला खंबा, इसके बाद एक मीटर कपड़ा, फिर ये दूसरा खंबा, फिर एक मीटर कपड़ा, फिर ये तीसरा खंबा, फिर एक मीटर कपड़ा और हमें अभी एक खंबे की ज़रूरत और है। इसलिए यहाँ ये आखिरी खंबा है तो इस तरह हमें चार खंभों की ज़रूरत है। इसलिए हमें प्रत्येक भाग यानी सेक्शन के शुरुआत में एक खंबे की ज़रूरत है और इसे समाप्त करने के लिए भी एक खंबे की ज़रूरत है। जैसा कि यहाँ स्पष्ट है कि हम जितने मीटर लंबा कपड़ा बांधना चाहते हैं, हम उस संख्या में एक जोड़ देते हैं, फिर हमें उस संख्या के बराबर खंभों की ज़रूरत होती है। इसलिए अगर हम 18 मीटर कपड़ा बांधना चाहते हैं तो हमें 19 खंभों की ज़रूरत होगी।